दोस्तों, आज मैं आपके सैमसंग के डिवाइस के दो ऐसे हिडन फीचर्स हैं, उनके बारे में जो है डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही कमाल की फीचर हैं और जो सेकंड वाला फीचर है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में बहुत ज़्यादा कम लोग जानते हैं, ठीक है। तो वो फीचर आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। जो पहला वाला फीचर है वो बिल्कुल ही आप नहीं जानते हैं, तो उस फीचर को आपने कैसे इनेबल करना है अपने फ़ोन पे, कैसे सेट करना है, पूरा आपको मैं यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। तो मेरा वीडियो यहाँ पे देखते रहिए। जो पहला वाला फीचर है वो कौन सा है, सेकंड वाला जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो पहले वाले फीचर है जो आपको यहाँ पे कुछ शो हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे विंडो एनिमेशन स्किल्स शो हो रहा है, प्रोफाइल एच डब्ल्यू एल बी यहाँ पे आपको शो हो रहा है, ठीक है। तो आखिरकार ये है क्या और ये काम कैसे करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे कैसे आएंगे वो मैं पहले आपको बताऊंगा, ठीक है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की वीडियो जो है अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये ऑप्शन आपको मिलेंगे कहाँ पे, तो उसके लिए आपको जाना होगा आपके फोन की सेटिंग पे, ठीक है। सेटिंग पे चले गए तो सेटिंग पे जाने के बाद आपने अबाउट फोन पे जाना है, फिर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर जाना है, फिर बिल्ड नंबर पे सेवन बार क्लिक करना है, one two three four five six seven, ठीक है। फिर उसके बाद आपको एक ऑप्शन शो होगा डेवलपर ऑप्शन। मैं हर बार आपको बताता हूँ, तो कुछ लोगों को तो पता चल गया है, लेकिन कुछ लोग हैं वो उनको डेवलपर ऑप्शन नहीं दिखता है, या फिर उनके डिवाइस में अलग तरीके से आता है, जैसे कि एम आई हो गया, आपका कोई और डिवाइस हो गया, ठीक है। तो एम आई के डिवाइस में एडिशनल सेटिंग में ही आएगा, तो आपने एडिशनल सेटिंग पे जाके इसे ढूंढ लेना है। चलो हम डेवलपर ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर देते हैं। जो पहला वाला फीचर है उसके बारे में बताता हूँ यहाँ पे, फिर सेकंड वाला उसके बाद बताऊंगा, ठीक है। तो पहला वाला फीचर आता है हमारा क्विक सेटिंग है डेवलपर टाइल्स, ठीक है। मैं इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, तो उसके ऊपर सेंसर ऑफ के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन एच, आज हम profile H W U I rendering इसको ऑन करेंगे यहाँ से, और विंडो एनिमेशन स्केल, इन दो ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर देंगे। ऑन करने से क्या होगा, ऑन करते ही आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है आपको फर्स्ट में ही मिल जाएगा window animation scale and profile H W U I rendering, ठीक है। तो ये काम कैसे करता है, चलो हम जो है इसको ट्राई करते हैं। पहले हम करते हैं प्रोफाइल एच डब्ल्यू एल बी को ट्राई। जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखते हो नीचे ग्राफ से चल रहा है, मतलब कि जब जब आपका डिवाइस वर्क करेगा, आपका प्रोसेसर वर्क करेगा, तब तक ये चलेगा, ठीक है। ये तब तक देखो चलेगा जब तक आपका डिवाइस वर्क कर रहा है तो ये चलेगा। इसका मतलब कि आपका प्रोसेसर कितनी स्पीड से काम कर रहा है, ठीक है, ये आपको यहाँ पे बता देगा कि क्या कितना फास्ट काम कर, अगर रुक रुक के चल रहा है समझ लो कि आपका डिवाइस हैंग कर रहा है या फिर आपका प्रोसेसर बहुत स्लो है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे बताएगा। तो उसके बाद अब हम इसको बंद कर देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है, इसको अब हम ऑन करते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या बनता है। ऑन कर दिया तो ऑन करते ही मेरा डिवाइस कितना स्लो वर्क कर देता, कितना ज़्यादा स्लो वर्क कर रहा है ना। चलो हम यूट्यूब को ओपन करते हैं। तो ये लो जी, यूट्यूब का आपका कितना स्लोली स्लोली यहाँ पे ओपन हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा स्लोली, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है अब कोई वीडियो, मतलब बाकी तो आपका फ़ोन फास्ट वर्क करेगा, लेकिन जो आपका एनिमेशन है वो स्लो हो जाएगा। चलो अब हम इसको यहाँ पे कोई वीडियो प्ले कर देते हैं, ठीक है।
तो जैसे वीडियो प्ले करें, कितना स्लोली स्लोली आ रहा है। यहाँ पे वीडियो प्ले हो चुकी है, लेकिन कितना स्लोली स्लोली काम कर रहा है। मतलब जो एनिमेशन है इसके बहुत ज़्यादा स्लो हो चुके हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्लो। अब हम इसको नोटिफिकेशन के पैनल को नीचे करेंगे तो इसको फिर आराम से नीचे करेंगे, फिर इसको यहाँ से इसे ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो ऑफ भी आराम से होगा क्योंकि हो गया ऑफ। अब आपका डिवाइस नॉर्मली फास्ट वर्क करना स्टार्ट कर गया, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपने बंद कहाँ से करना है, तो बंद करने के लिए आपको फिर वही ऑप्शन पे जाना होगा, डेवलपर ऑप्शन पे जाना होगा, फिर आपने quick setting and developer tiles पे जाना होगा। तो यहाँ से इस ऑप्शन को यहाँ से इस तरह बंद कर देते हैं, ठीक है। तो अब आपका ये शो नहीं होगा, ठीक है, है ना कमाल का फीचर। तो इस फीचर को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं और इसका मजा उठा सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ जो है चिल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर जो है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो वो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा और ये फीचर बहुत ही कम डिवाइसेस में देखने को मिलता है। तो अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो आपको कंफर्म ये ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके पास कोई और डिवाइस है तो मैं गारंटी नहीं देता हूँ, अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो वो ऑप्शन ये मिल गया, फोर्स डार्क मोड। इसका क्या मतलब है? Force app to use dark mode even if not fully supported. मतलब कि कई बार क्या होता है आपके डिवाइस में जैसे जो ऑप्शन आता है यहाँ पे डार्क मोड का ऑप्शन, ठीक है, आपको यहाँ पे हर एक डिवाइस में देखने को मिलेगा डार्क मोड का ऑप्शन। तो ये फुल्ली सपोर्ट नहीं करता है, कई बार कुछ ऐप्स पे फुल्ली सपोर्ट नहीं करता है। तो इसको यहाँ से आप इसे ऑन कर देंगे, कहाँ गया, इसको हम यहाँ से ऑन कर देते हैं तो ये फुल्ली सपोर्ट करेगा। मतलब कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं उनमें फुल्ली सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, पूरे तरीके से सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन जब आप इसे यहाँ से फोर्स करेंगे तो ये आपकी हर एक एप्लीकेशन में ब्लैक मोड कर देगा, मतलब कि ब्लैक मोड कर देगा, डार्क मोड कर देगा, ठीक है, है ना कमाल का फीचर। तो ये फीचर आप मजा उठा सकते हैं इस फीचर का। तो मुझे तो ये फीचर काफी इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिएगा। सो ये था आज का वीडियो, तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।